Hi guys, welcome back. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं काफ़ी मिसकंसेप्शन, काफ़ी जो मिथ है, काफ़ी जो डाउट्स है हाइट के बारे में जो हमारे यूट्यूबर्स फैला रहे हैं, उन सबको मैं क्लियर करना चाहता हूं। और जो भी मैं कहूंगा वो सारा साइंस बेस्ड होगा, एविडेंस के साथ होगा, प्रूफ के साथ होगा। और प्रूफ के साथ मैं एनिकडोट और रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल की भी बात करूंगा। दोस्तों आप में से शायद काफ़ी लोगों को पता होगा कि जब मैं 18 साल का था तब मेरी हाइट थी अराउंड 5'8", 5'8.5। और ये हाइट मैं ये नहीं कहूँगा कि कम है, बट मुझे कम लगती थी क्योंकि मैं हरियाणा से हूँ और मैंने जो पढ़ाई करी है वो पंजाब में करी है। तो हरियाणा पंजाब वैसे पहले एक ही स्टेट थी, बट यहाँ पे थोड़े भाई लंबे चौड़े लोग होते हैं, तो इसलिए मुझे थोड़ा लगता था कि हाइट बढ़ा लेते हैं, 6 फीट तक हाइट कर लेते हैं तो अच्छा रहेगा। तो फिर मैंने भाई थोड़ा स्टडी करी इसके ऊपर, कुछ लोगों से बात करी और सबने मुझे यही कहा कि भाई हाइट सिर्फ और सिर्फ 100% जेनेटिक्स पे डिपेंड करती है और 18 साल के बाद हाइट नहीं बढ़ती। तो इनडायरेक्टली दोस्तों सभी लोगों ने यही कहा कि आप कुछ भी कर लीजिए, आपकी हाइट नहीं बढ़ सकती। और अच्छी बात यह है कि मैंने ऐसे लोगों की बात एक कान से सुनी, दूसरे कान से निकाल दी, तभी मेरी हाइट आज 6'1 है। और फॉर रेफरेंस बता दूं दोस्तों कि मेरे जेनेटिक्स अच्छे नहीं है, मेरी फैमिली में किसी की हाइट 6 फीट से ऊपर नहीं है, ना मेरे पेरेंट्स की ना मेरे ग्रैंड पेरेंट्स की। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी चीज़ ऐड करना चाहता हूँ कि जिन लोगों ने मेरी वीडियोस देखकर मेरे मेथड्स को फॉलो करके अपनी हाइट बढ़ाई है वो प्लीज़ इस वीडियो में कमेंट कर दे। पहली बार मैं कह रहा हूँ भाई, अगर हाइट बढ़ी है तो कमेंट कर देना, तो ज़रूर भाई को निराश मत करना यार, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों बात ऐसे है कि मुझे भी लोगों ने डीमोटिवेट या डिस्करेज करने की फुल कोशिश करी थी, बट हमने भाई हार नहीं मानी, हमने अपने लाइफस्टाइल में चेंजेस करना स्टार्ट किया। सबसे पहले मैंने लटकना स्टार्ट किया, फिर थोड़े टाइम बाद जैसे मेरी नॉलेज और बढ़ी मैंने वेट्स के साथ लटकना स्टार्ट किया। और इनफैक्ट दोस्तों वेटेड हैंगिंग एक्सरसाइज पहली बार यूट्यूब पर मैंने ही आपके साथ शेयर करी थी in terms of height increase. और इसके अलावा दोस्तों मैंने अपनी डाइट में भी चेंजेस करे, क्योंकि मेरे हॉस्टल में भाई बिल्कुल थर्ड क्लास खाना मिलता था, एक गिलास दूध में वो 2 गिलास पानी मिला के देते थे। तो इसलिए भाई मैंने बाहर से दूध, अंडे, चिकन खाना स्टार्ट किया। और इसके अलावा दोस्तों मैंने अपना स्लीपिंग शेड्यूल भी थोड़ा चेंज किया, क्योंकि भाई अगर आप हॉस्टल में रहे हैं तो आपको पता होगा कि हॉस्टल में 2-3 बजे से पहले आपको कोई सोने नहीं देगा। और सुबह हमारी क्लास होती थी 8 बजे। क्या करें भाई, बहुत ही यार घटिया कॉलेज था। कौन सा भाई कॉलेज 8 बजे क्लास स्टार्ट करता है। तो दोस्तों 8 बजे हमारी क्लास स्टार्ट होती थी और उसके लिए मुझे उठना पड़ता था 8 बजने में 5 मिनट पर।
तो फिर दोस्तों मैंने जल्दी सोना स्टार्ट किया, अपने लाइफस्टाइल में चेंजेस करे, डाइट में चेंजेस करे, एक्सरसाइज करनी स्टार्ट करी और फिर धीरे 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 करके मुझे अपनी हाइट में डिफरेंस दिखना स्टार्ट हुआ। और इसके अलावा दोस्तों मैंने कुछ टाइम के लिए वो डॉट मेडिटेशन टेक्निक भी फॉलो करी थी। और एक चीज़ और क्लैरिफाई कर दूं, क्योंकि काफ़ी लोग मुझे ब्लेम कर रहे हैं कि मैंने इस चैनल पर कोई बम्बू का मुरब्बा होता है उसके ऊपर बात करी है, अश्वगंधा, ग्रोथ हार्मोन इंजेक्शन, ये सब मैंने बात करी है फॉर इंक्रीजिंग हाइट। पता नहीं भाई उनको ये बात किसने कही है, क्योंकि मैंने आज तक तो इसके ऊपर कोई वीडियो नहीं करी, ना ही मैंने ये चीज़ें खुद ट्राई करी है। दोस्तों मैंने जो हाइट के ऊपर 1.5-2 साल पहले वीडियो करी थी, उनमें जो बातें कही थी वही मैंने आज कही है, ना मैंने कुछ ऐड किया है ना सब्ट्रैक्ट किया है। और ये जो बम्बू का मुरब्बा वगैरह हो गया, इसकी मुझे ना नॉलेज है, ना मुझे पता है क्या होता है, ना ही मैंने ट्राई किया है। मैंने वही चीज़ें आपके साथ शेयर करी है जो मैंने खुद ट्राई करी। आप मेरी सारी वीडियो जाकर देख सकते हैं, मैंने कोई बम्बू बम्बू के ऊपर बात नहीं करी, ना ही मुझे पता ये क्या होता है। और मैं ये नहीं कहूँगा कि ये चीज़ें काम करती हैं या नहीं करती, क्योंकि मुझे इसके ऊपर नॉलेज नहीं है। जिन लोगों ने इसके ऊपर वीडियो करी है उनसे आप ये बात पूछे तो बेटर होगा। मैंने सिर्फ डाइट, एक्सरसाइज, स्लीप और मेडिटेशन टेक्निक के ऊपर वीडियोस करी है और उन वीडियोस पे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फीडबैक आया है, सैकड़ों लोगों को बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। और ये सारे कमेंट्स आपको मेरी हाइट वाली वीडियोस पर और मेरे Instagram पर मिल जाएंगे। और इन लोगों को भी काफ़ी यूट्यूबर्स ने, काफ़ी लोगों ने ये कहा होगा कि तुम कुछ भी कर लो तुम्हारी हाइट नहीं बढ़ सकती। और इसके अलावा दोस्तों चाहे आप आमिर खान के बेटे का एग्जाम्पल ले लें, आमिर खान की हाइट है अराउंड 5'5", उनकी वाइफ की हाइट है अराउंड 5'3", और उनके बच्चे की हाइट अगर जेनेटिक्स पे डिपेंड करती तो होती 5'6", 5'7", 5'8", बट एक्चुअली में उनकी हाइट है 6'1। और चाहे आप Sachin Tendulkar के बेटे का एग्जांपल ले ले, सचिन की हाइट है 5'5", उनकी वाइफ की हाइट है अराउंड 5'4", और उनके बेटे की हाइट अगर सिर्फ जेनेटिक्स पे डिपेंड करती तो होती है अराउंड 5'6", 5'7", 5'8", बट उनके बेटे की हाइट वापस है 6'1। और दोस्तों अगर मैं इसका हाइपोथेसिस निकालूं तो ये होना चाहिए कि जो Sachin Tendulkar है और आमिर खान है दोनों काफ़ी अमीर है, उनके बेटों का लाइफस्टाइल काफ़ी अच्छा है। और अगर आप अमीर होते हैं तो ऑब्वियसली खाने की कोई कमी नहीं होती, आपकी लाइफ में स्ट्रेस भी कम होता है, एक्सरसाइज दोनों करते हैं, एक एक्टर बनने वाला एक क्रिकेटर है। और इनफैक्ट दोस्तों ये बात स्टडीज में भी, रिसर्च में भी प्रूव हो चुकी है कि जो हाई इनकम कंट्रीज है ना, जिनकी इनकम काफ़ी ज़्यादा है, उनकी average height decade by decade, decade by decade increase हो रही है। और जो गैप है रिच कंट्रीज में और पुअर कंट्रीज में, हाई इनकम कंट्रीज में और लो इनकम कंट्रीज में, हाइट का जो गैप है, एवरेज हाइट का जो गैप है, वो गैप इंक्रीज हो रहा है डेकेड बाय डेकेड। और रिसर्चर्स ये बात मानते हैं कि ये गैप है न्यूट्रिशन के गैप की वजह से, कि जो अमीर लोग होते हैं उनका न्यूट्रिशन काफ़ी अच्छा होता है as compare to poor people. But मेरे हिसाब से कि ये सिर्फ न्यूट्रिशन का नहीं, ये पूरे लाइफस्टाइल का डिफरेंस है भाई। दोस्तों रिच और पुअर लाइफस्टाइल में बहुत डिफरेंस होता है। आपको भी पता है ये बात कि जो रिच लोग हो गए, कोई अमीर घर का लड़का हो गया, वो एक्सरसाइज पे, अपनी मेंटल हेल्थ पे, स्ट्रेस वगैरह, डॉक्टर को कंसल्ट कर सकता है, वो ये सारी चीज़ें अफोर्ड कर सकता है। बट कोई जो गरीब घर से है, इतना अमीर नहीं है, वो ऑब्वियसली ये चीज़ें अफोर्ड नहीं कर पाएगा। तो ये सिर्फ न्यूट्रिशन का नहीं, ये exercise, overall lifestyle, stress, sleep, इन फैक्टर्स का भी डिफरेंस है। दोस्तों शायद आपने Rustom Akhmetov का नाम सुना होगा। ये यूक्रेन के one of the best athlete थे। ये हाई जंप ओलंपिक में कंपीट करते थे और इनकी हाइट थी 5'4" और इन्होंने जब सोचा हाइट बढ़ाने का, तब इनको भी लोगों ने यही कहा कि भाई तुम्हारे जेनेटिक्स अच्छे नहीं है, तुम्हारी हाइट नहीं बढ़ेगी। लोगों ने डिस्करेज किया, डीमोटिवेट किया, जो कि लोग करते हैं, यूट्यूब पे भी लोग करते हैं, आपको पता ही है। तो इनको भी लोगों ने किया, बट इन्होंने वही किया, एक कान से सुनी बात दूसरे कान से निकाल दी। और जो इन्होंने दोस्तों किया है ना, वन ऑफ the मतलब बेस्ट इंस्पिरेशनल स्टोरी मैं कह सकता हूँ। इससे मतलब बढ़िया स्टोरी मैंने देखी नहीं in terms of height increase. इन्होंने बहुत ही एक्सट्रीम मेथड्स का यूज किया और अपनी हाइट 5'4 से 6'2 करी, मतलब भाई 10 इंच, सोच सकते हो यार, 10 इंच इंक्रीज करी। और दोस्तों जो रुस्तम जी के मेथड्स थे वो काफी एक्सट्रीम थे। मैं सिर्फ शेयर करना आपके साथ, आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप ये मेथड्स फॉलो करें, क्योंकि जैसे वो सोते थे ना, मतलब हाथ दोनों ऐसे बांध कर ऐसे लेटे हुए बेड पर, हाथ पीछे बांधे हुए हुक से, और टांगों में स्केट्स डाले हुए हैं, हैवी स्केट्स हैं, ताकि ऊपर से लेकर नीचे तक उनकी बॉडी सोते वक्त स्ट्रेच हो। मतलब 8-9 घंटे, जितने घंटे वो सो रहे हैं, उनकी बॉडी पूरी स्ट्रेच होती थी। ऐसे उन्होंने एक्सट्रीम मेथड्स का, पेनफुल मेथड्स का यूज किया। और दोस्तों हर साल वो अपने कोच को पेपर पर लिख के देते थे कि मेरी हाइट इस साल इतनी बढ़ेगी, इस साल इतनी बढ़ेगी, अगले साल इतनी बढ़ेगी, उससे अगले साल इतनी बढ़ेगी। और लोग हंसते थे यार, लोग हंसते थे, कहते पागल बंदा, चूतिया बंदा है, बट एक्चुअली में उनकी हाइट उतनी बढ़ती थी। और दोस्तों अगर उनकी मानी जाए तो हाइट बढ़ाने का गेम सबसे ज्यादा साइकोलॉजिकल है। उसके बाद वो कहते हैं कि आता है न्यूट्रिशन आता है, एक्सरसाइज आती है, बट सबसे ज्यादा गेम है ये माइंड गेम, साइकोलॉजिकल गेम है। अगर आपने सोच लिया है कि मेरी हाइट नहीं बढ़ेगी, हाइट सिर्फ जेनेटिक्स पे डिपेंड करती है, हाइट 18 साल के बाद बढ़ती नहीं है, तो भाई आपकी हाइट नहीं बढ़ेगी। और दोस्तों जहां तक एविडेंस की, रिसर्च की बात है, और मैं सिर्फ इस वीडियो की बात नहीं कर रहा, हर वीडियो में, मेरी हर वीडियो में, जिस वीडियो में मैं साइंस वर्ड यूज करता हूं या मैं किसी एविडेंस के ऊपर बात करता हूं, उस हर वीडियो में मैं कमेंट सेक्शन में या डिस्क्रिप्शन में स्टडीज के लिंक डालता हूं। और मैं सिर्फ इस वीडियो की बात नहीं कर रहा, हर वीडियो में, चाहे मेरी वो वीडियो होगी सोया चंक्स पे जो मैंने रिसेंटली करी थी, या सप्लीमेंट पे, किसी सप्लीमेंट के खिलाफ बोल रहा हूं मैं या फेवर में बोल रहा हूं या फैट लॉस पे कर रहा हूं वीडियो, किसी भी टॉपिक पे अगर मैंने वीडियो करी है उसके डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन में आपको रिसर्च पेपर और स्टडीज के लिंक मिलेंगे। और जहां तक कि हाइट की बात है, ऑब्वियसली इस वीडियो में मिलेंगे आपको रिसर्च पेपर के लिंक्स, बट ऑलमोस्ट 1.5 साल पहले मैंने एक साइंटिफिक डाइट प्लान आपके साथ शेयर किया था और उस वीडियो में भी मैंने सारे रिसर्च पेपर के स्क्रीनशॉट और कमेंट सेक्शन में रिसर्च पेपर के लिंक डाले थे और उन पर डिटेल में बात करी थी। और दूसरी चीज दोस्तों, absence of evidence doesn't mean evidence of absence. For example दोस्तों, काफी चीजें हैं साइंस में जो 50, 60, 70 साल बाद डिस्कवर हुई है। फॉर एग्जाम्पल स्पॉट रिडक्शन की बात करते हैं। स्पॉट रिडक्शन काफी लोग मिथ मानते थे, बट जो बॉडी बिल्डर्स थे वो इसके प्रोपोनेंट थे, वो मानते थे कि स्पॉट रिडक्शन पॉसिबल है और वो इसे अप्लाई भी करते थे। और रिसेंटली गाइस एक स्टडी हुई थी जिसमें ये एक्चुअली में प्रूव हुआ था कि स्पॉट रिडक्शन कोई मिथ नहीं है, it's actually possible. और हालांकि दोस्तों एविडेंस कॉन्फ्लिक्टिंग है, बट एटलीस्ट इस चीज का एविडेंस तो है कि हम स्पॉट रिडक्शन कर सकते हैं और बॉडी बिल्डर्स इसे यूज करते थे। सिमिलरली गाइस काफी टेक्निक्स है, काफी मेथड्स है आर्नल्ड के, जिसे 50 साल पहले लोग बेवकूफ मानते थे या मजाक उड़ाते थे उनका, बट उन्हें काफी बढ़िया रिजल्ट मिलता था। उन मेथड के ऊपर आज 50 साल बाद रिसर्च होती है और वो प्रूवन होते हैं, वो सही पाए जाते हैं। मतलब साइंस ने लेट कैचअप किया है। तो दोस्तों ऐसी काफी चीजें हैं जिसमें साइंस काफी लेट कैचअप करती है। और तीसरी चीज, जो एक यूट्यूबर है जिसने 50 वीडियो करी है हाइट के ऊपर और हर वीडियो में 50 बार बोला है कि हाइट तुम्हारी नहीं बढ़ सकती, सारे प्रूफ सारे एविडेंस यही कहते हैं कि तुम्हारी हाइट नहीं बढ़ सकती, बट उसने एक भी स्टडी का लिंक ना कमेंट सेक्शन में, ना डिस्क्रिप्शन में, ना कोई स्क्रीनशॉट डाला है। बस वो भाई बोलते गया है, बोलते गया कि हाइट नहीं बढ़ सकती, पूरी वीडियो में यही बोला है और कह रहा है जो मैंने बोला है वो साइंस है। और रेफरेंस के नाम पे वो चू कहता है कि भाई पहले मेरी ई बुक खरीदो तब तुम्हें मैं रेफरेंस दूंगा। पहले लोग अपने कंटेंट पर ई बुक बेचते थे, अब कहते हैं भाई रेफरेंस चाहिए ना किसी चीज का तो मेरी ई बुक खरीदो, उसमें सारे रेफरेंस है।
पैसा ही पैसा होगा।
ये तो भाई वही बात होगी कि तुम कोर्ट में कोई केस लड़ रहे हो, जज के सामने तुम कुछ प्रूव कर रहे हो और जज ने जब एविडेंस मांगा तुम कह रहे हो भाई एविडेंस यहां नहीं है, एविडेंस है ई बुक में, और ई बुक कहां है? जज जी पहले ई बुक खरीदो तभी तुम्हें एविडेंस मिलेगा। ऐसे लोगों को भाई जज भी कहेगा निकल।
निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल।
तो भाई इससे बड़ा चोर कौन होगा जो रेफरेंसेस के नाम पे अपनी ई बुक बेच रहा है। ऐसे चोरों के लिए, ऐसे फ्रॉडों के लिए आप दो शब्द जरूर लिखे कमेंट सेक्शन में। और दूसरी चीज कि भाई अगर तुम्हें साइंस की इतनी नॉलेज है, हालांकि तुमने कोई रेफरेंस डाला नहीं, बट मान लेते हैं कि तुम्हें साइंस की बहुत नॉलेज है, फिर क्यों तुमने इंजेक्शन लगाकर बॉडी बनाई है? भाई साइंस से बॉडी बनाते तुम, इतनी तुम्हें साइंस की नॉलेज है, साइंटिफिक एविडेंस को यूज करते। और भाई इंजेक्शन लगाने से दिमाग पर बहुत गहरा असर पड़ता है, ऐसे यूट्यूबर्स का पड़ा है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँ कि आप ऐसे यूट्यूबर्स की वीडियोस कंप्लीटली अवॉइड करें।
और तीसरी चीज़ दोस्तों कि मेरी सारी वीडियोस ऑब्वियसली फ्री हैं, मैं कोई पैसे नहीं लेता रेफरेंस के लिए, या मैं कोई कोचिंग लेता, मैं ना कोई मेडिसिन प्रमोट कर रहा हूँ, कोई प्रोडक्ट प्रमोट कर रहा हूँ कि ये प्रोडक्ट ले लो तुम्हारी हाइट बढ़ जाएगी। मैं दोस्तों सिर्फ आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ, वो भी फ्री में। मैं कोई पैसे नहीं ले रहा आपसे कि भाई मेरी ई बुक खरीदो तभी मैं एक्सपीरियंस शेयर करूँगा, नहीं। और दोस्तों जब मेरे सब्सक्राइबर्स ने उस फ्रॉड की वीडियो पे कमेंट किया कि हमने ankur aghi की वीडियो देखी है, उसके मेथड्स फॉलो करे और हमारी हाइट बढ़ी है, तुम झूठ बोल रहे हो, तो उस फ्रॉड ने वो सारे कमेंट ही डिलीट कर दिए भाई। तो दोस्तों आप खुद सोच सकते हैं कि वो कितना बड़ा चोर है बंदा। और यही मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप उसकी वीडियोस पे ना कमेंट करें, ना डिसलाइक करें, कुछ ना करें, उसकी वीडियोस को आप कंप्लीटली इग्नोर करें, ये है बेस्ट सॉल्यूशन। और वीडियो थोड़ी बड़ी हो गई है दोस्तों, तो उसके लिए माफ़ी मांगना चाहता हूँ, बट एंड तक वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं आपसे अगली बारी, तब तक के लिए टेक केयर।